हेलो दोस्तों दोस्तों आज हम NEET J double E U T D Sagar entrance exam के मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज़ में आज हम 30 मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस करेंगे, जो हमारे क्वेश्चन सभी बायोलॉजी बायोलॉजी के होंगे। ठीक है, तो दोस्तों ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है और हर बार लगभग एग्जाम में आते रहते हैं और ऐसा कहें कि ये हर एग्जाम में ही आते हैं। ठीक है, तो ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इन क्वेश्चंस को देख लेते हैं। तो दोस्तों इससे पहले यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। ठीक है, और दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। ठीक है, तो दोस्तों हमारा पहला क्वेश्चन है आज का। ठीक है, तो हमारा ये पहला क्वेश्चन है, मानव त्वचा का रंग बनता है। मतलब मानव जो कि मानव की जो त्वचा है इसका रंग किसी का बहुत ज़्यादा गोरा होता है, किसी का काला होता है, तो ये किसके कारण वो बनता है? ठीक है, तो ये बनता है मेलानिन के कारण। ठीक है, मेलानिन के कारण ये रंग बनता है। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे पहुंच जाते हैं मेरे भाई। ठीक है, हमारा नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी मद विटामिन है? ठीक है, मतलब ये कुछ यहाँ पर दिए हैं, इनमें से कौन सा विटामिन है? ठीक है, कौन है विटामिन? ठीक है, और ये विटामिनों के रासायनिक नाम से पहचाना जाएगा, कोई पर्टिकुलर विटामिन नहीं दिया, ए बी सी करके रासायनिक नाम दिए हैं। ठीक है, तो विटामिनों के जो रासायनिक नाम है वो भी आपको बहुत अच्छे से कंप्लीट कर लेना है। ठीक है, ओके, ठीक है, तो आपका जो कैरोटीन है वो विटामिन नहीं है। ठीक है, कैरोटीन नहीं विटामिन है, ये प्रोटीन है। ठीक है, इंसुलिन, इंसुलिन हार्मोन है, लेकिन जो राइबोफ्लेविन है, ठीक है, राइबोफ्लेविन, ठीक है, ये आपका विटामिन है। ठीक है, ये राइबोफ्लेविन है, ये विटामिन है। ठीक है, चलो तो इसको मेरे भाई बहुत अच्छे से कंप्लीट कर लेना है आपको अच्छे से। ठीक है, तो आगे बढ़ जाते हैं हमारा, और आपको दोस्तों ये कमेंट बॉक्स में ये बताना है कि राइबोफ्लेविन जो है विटामिन, ये किस विटामिन का रासायनिक नाम है। ठीक है, तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ये जरूर बताना है कि राइबोफ्लेविन किस विटामिन का नाम है। ठीक है, ओके, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे पहुंचते हैं। एचआईवी द्वारा होने वाला रोग, तो मैं दोस्तों कल ही आपको बता चुका था कि ये जो रोग हैं इनको आप बहुत अच्छे से कंप्लीट कर लेना है। ठीक है, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट होता है। ठीक है, एचआईवी द्वारा होने वाला रोग क्या है? तो एचआईवी द्वारा कैंसर नहीं होता, क्षय रोग भी नहीं होता। ठीक है, तो आतशक जो रोग है वो एचआईवी द्वारा होता है। ठीक है, आतशक सही आंसर होगा हमारा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे पहुंच जाते हैं हमारे। ठीक है, तितली की आंखें रात में क्यों चमकती हैं? अक्सर आपने देखा होगा तितली जो होती है, अगर आपने रात में तितली देखी हो तो उसकी आंखें रात में चमकती हैं, क्यों, ऐसा क्यों होता है? तितली की आंखें रात में क्यों चमकती हैं? ठीक है, तो वो तितली की आंखें जो रात में चमकती हैं वो टैपिटम है ना, लूसीडम के कारण, टैपिटम लूसीडम के कारण उसकी जो आंखें हैं वो रात में चमकती हैं। ठीक है, चलो आगे ठीक है, आगे पहुंचते हैं मेरे भाई अगले क्वेश्चन पे, है ना। निम्न निम्नलिखित में से कौन सा एक जड़ नहीं है, ठीक है। अब इसमें ये बताना है कि जड़ नहीं है, ठीक है। आपने देखा शकरकंद, आपने देखा होगा जड़ होता है, जड़ जमीन में से उखाड़ा जाता है, जड़ होता है, जड़ की भांति होता है, ठीक है। मूली जड़ है, गाजर जल जड़ है, ठीक है। अब आलू क्या जड़ है? नहीं, आलू जड़ नहीं है, ठीक है। ये तीन जड़ हैं, बाकी आलू जड़ नहीं है, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन पे पहुंचते हैं, ठीक है। अगला हमारा क्वेश्चन है, निम्नलिखित हार्मोन में किसमें आयोडीन होता है? अब इसमें आपको ये बताना है कौन से हार्मोन में जो है ना आयोडीन होता है। ये आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है, ठीक है। ये सभी हार्मोन हैं, लेकिन आपको आयोडीन युक्त हार्मोन बताना है, ठीक है। तो जो थायरोक्सिन है, थायरोक्सिन है एक ऐसा हार्मोन है जिसमें आयोडीन होता है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे पहुंच जाते हैं मेरे भाई, ठीक है। हमारा सातवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा प्राणी स्तनधारी नहीं है, ठीक है। अब आपको ये भी पता होना चाहिए कौन सा स्तनधारी है, कौन सा स्तनधारी नहीं है, ठीक है। तो आपको पता है व्हेल स्तनधारी है, ठीक है। और स्तनधारियों में सबसे बड़ा जो है ना वो व्हेल है, और स्तनधारियों में जो सबसे छोटा है वो चमगादड़, ठीक है, चमगादड़, ठीक है, सबसे छोटा चमगादड़, सबसे बड़ा हेल। मनुष्य भी स्तनधारी है, लेकिन जो मछली होता है वो स्तनधारी नहीं है, ठीक है। तो मछली is a correct answer, ठीक है। तो मेरे भाई वीडियो अच्छा लग रहा है प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, ठीक है, इससे हमारा मोटिवेशन बढ़ता है मेरे भाई, ठीक है। चलो, कोशिका विभाजन में मदद करने वाले पादम हार्मोन है, ठीक है। कोशिका विभाजन में जो हार्मोन मदद करते हैं, ठीक है, वो कौन से हैं, ठीक है। तो ये हमारा आठवां है, ठीक है। तो इसका जो आंसर है मेरे भाई जिब्रेलिन, ठीक है। तो ये जिब्रेलिन नाम का जो हार्मोन है वो कोशिका विभाजन में मदद, मदद करता है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे ये है, है ना, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन छोटा कर लेते हैं थोड़ा। हाँ, मधुमेह मधुमेह के उपचार हेतु प्रयुक्त हार्मोन इंसुलिन का आविष्कार किया था, ठीक है। तो मतलब ये कह रहा है कि जो इंसुलिन है, इस इंसुलिन का आविष्कार किसने किया था, और यहाँ से एक क्वेश्चन और पकड़ सकते हो, इंसुलिन का यूज किस में किया जाता है, मधुमेह रोग में, ठीक है, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर है स्लीडेन और श्वान ने, ठीक है, स्लीडेन और श्वान ने इंसुलिन का आविष्कार किया था मेरे भाई, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे, पीनियल ग्रंथि कहाँ स्थित होती है? अब आपको ये ग्रंथियों से देखो, मस्तिष्क में जितनी ग्रंथि होती हैं, जितनी छोटी-छोटी स्टेप्स होती हैं, इन सभी को आपको बहुत अच्छे से कंप्लीट कर लेना, क्योंकि मस्तिष्क की जो ग्रंथि हैं, स्टेप्स हैं, उनसे क्वेश्चन एक निकलता ही निकलता है, ठीक है। चलो, है ना, तो इसका जो पीनियल जो ग्रंथि है मेरे भाई मस्तिष्क में होती है। कहाँ होती है? मस्तिष्क में। तो दसवें का हमारा डी हो गया आंसर, ठीक है। चलो नेक्स्ट, गाय और भैंस के थनों में दूध उतारने के लिए किस हार्मोन की सुई लगाई जाती है, ठीक है। अक्सर देखा है कि जैसे गाय या भैंस जो होती है उनके जो बच्चे होते हैं, है ना, वो ख़त्म हो जाते हैं, किसी कारण बस मर जाते हैं, ठीक है। तो अब उनको तो हमें दूध तो निकालना पड़ेगा, तो दूध निकालने के लिए उनको एक इंजेक्शन दिया जाता है, ठीक है। तो वो इंजेक्शन किसका होता है आपको ये बताना है, ठीक है। तो मेरे भाई बिल्कुल आप ध्यान रखना, जो ऑक्सीटोसिन होता है, इस ऑक्सीटोसिन का वो इंजेक्शन होता है, ठीक है, ओके, है ना। प्लीज़ भाइयों वीडियो को लाइक कीजिएगा बिल्कुल, है ना, दिल से, कोई प्रॉब्लम नहीं है, है ना। अगला क्वेश्चन है हमारा, आ, शरीर में लाल रक्त कणिकाएं कितने दिन तक जीवित रखती हैं, ठीक है। तो लाल रक्त कणिकाएं, ठीक है, आरबीसी, ठीक है, आरबीसी, ठीक है, और लाल रक्त कणिकाएं हो गई, और एक डब्ल्यूबीसी होती हैं जो वाइट सफ़ेद रक्त कणिकाएं होती हैं, श्वेत रक्त, ठीक है। तो आपको आरबीसी का पूछा है, तो आरबीसी का जो कितने दिनों तक जीवित रहती हैं, ठीक है। तो आरबीसी जो है ना, हमारे जो शरीर होता है इसमें 120 दिनों तक जीवित रहती हैं। कितने दिनों तक? 120 दिनों का, ठीक है। अब आपको ये बताना है कि जो लाल रक्त कणिकाओं का जो कब्रगृह, कब्रगृह होता है, उसे किसे कहा जाता है, ठीक है। लाल रक्त कणिकाओं, कणिकाओं का कब्रगृह किसे कहा जाता है, आरबीसी का, ठीक है। तो आपको ये क्वेश्चन आपको हमें कमेंट में बताना है, और आपको एक क्वेश्चन ये बताना है कि डब्ल्यूबीसी का जो हमारे बॉडी में कितने समय तक जीवित रह सकती हैं, आपको ये बताना है, और डब्ल्यूबीसी का कब्रगृह किसे कहते हैं ये बताना है। ये आपके क्वेश्चन है होमवर्क के, हमें कमेंट में ज़रूर बताना है, ठीक है मेरे भाई। चलो आगे बढ़ जाते हैं, ठीक है। लाल रक्त कणिकाओं का शमशान कहलाता है। लाल रक्त कणिकाएँ जो हैं इनका शमशान, अब देखो ये तो आ ही गया है, ठीक है। अब आपको डब्ल्यू सी का, डब्ल्यू बी सी का अकेला बताना है, ठीक है। तो लाल रक्त कणिकाओं को जो शमशान कहलाता है वो होता है प्लीहा। क्या होता है? प्लीहा, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे, है ना, ऊर्जा उत्पादन के लिए कोशिका प्रायः उपयोग करती हैं, ठीक है। जो आपका ऊर्जा उत्पादन के लिए कोशिकाएं प्रायः क्या उपयोग करती हैं, आपको ये बताना है। हमारा ये चौदहवां क्वेश्चन है, ठीक है। तो वैसे भी दोस्तों गलती से लगा हुआ है, तो ये ग्लूकोज इसका सही आंसर होगा, ठीक है। चलो, है ना, मांसपेशियों का अध्ययन करते हैं, ठीक है। तो मांसपेशियों का अध्ययन किससे करते हैं? एक मायोना, मायोलो, मायोलॉजी नाम की एक टेक्नोलॉजी होती है, इस मायोलॉजी से हम कोशिकाओं का, मांसपेशियों का सॉरी अध्ययन करते हैं, ठीक है। अब आपको ये बताना है कोशिकाओं का अध्ययन किससे किया जाता है, आपको कमेंट में कमेंट लगाना है और हमें बताना है, ठीक है। चलो नेक्स्ट है, व्हेल के हृदय में, मतलब जो व्हेल होती है उस व्हेल के हृदय में कितने चैम्बर होते हैं, ठीक है। तो व्हेल के हृदय में कितने चैम्बर होते हैं? चार चैम्बर होते हैं, ठीक है। कितने चैम्बर होते हैं? चार, ठीक है। ये सोलवा है हमारा, ठीक है। और हमारे मानव शरीर में भी कितने चैम्बर होते हैं? चार होते हैं, ठीक है। चलो इनको आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलो नेक्स्ट है, है ना, एथलीट फुट नामक बीमारी किससे उत्पन्न होती है? तो मैं मेरे भाई बोल चुका हूँ कि बीमारियों से आप संबंधित बिल्कुल आप कंप्लीट करके रखिएगा और मैं तो आपको कंप्लीट करा ही दूंगा, ठीक है। तो एथलीट फुट नामक बीमारी किससे उत्पन्न होती है, ठीक है। सत्रहवें का हमारा होता है कवक, ठीक है। एथलीट फुट हुआ, है ना, जो गंजापन हुआ, ठीक है, और ये दाद वगैरह हो जाती हैं ना, तो ये खुजली वगैरह ही कवक से उत्पन्न होती है, ठीक है। चलो नेक्स्ट हम देखते हैं प्रथम परखनली शिशु का नाम, ठीक है। अब ये प्रथम, प्रथम जो परखनली शिशु प्रयोगशाला में तैयार हुई थी, ठीक है, इसका नाम क्या है, ठीक है, तो इसका नाम क्या है, लुईस है। क्या है, लुईस, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे, यदि माता, यदि माता पिता में से एक रुधिर वर्ग ए बी है, ठीक है, मतलब यदि माता और पिता दो की बात कर रहा है, इनमें से एक का, माता का या पिता का रुधिर वर्ग ए बी है और दूसरे का क्या है, ओ है। जैसे माता का ए बी है तो पिता का ओ है, और या यदि पिता का ए बी है तो माता का ओ है, तो उनमें से बच्चे का संभावित रुधिर वर्ग क्या होगा, ठीक है। तो इस टाइप के क्वेश्चन भी आपको कवर करना है, ठीक है। तो इसका क्या होगा, ए या बी, ठीक है। तो जो बच्चा होगा उसका ए हो सकता है या बी हो सकता है, क्योंकि माता या पिता का ए बी लग गया ना, और ओ तो आपको पता ही है सर्वदाता है, ठीक है, समझ गए ना। तो सर्वग्राही कौन है, सर्वग्राही कौन है, ए बी, और सर्वदाता कौन है, ए, सॉरी सर्वदाता कौन है, ओ, और सर्वग्राही क्या है, ए बी, ठीक है। इसका आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन पे पहुंच जाते हैं, ठीक है। थोड़ा दोस्तों मिस्टेक हो रहा है क्या, हाँ प्रथम परख नली, ठीक है, हाँ हो गया, हो गया, ठीक है। तो इसका हमारा क्या हो गया, ए बी हो गया, ये हमारा ए बी सही है इसका, ठीक है, सही आंसर क्या है, ए बी है, ठीक है। इसके बाद उन्नीसवा हमारा रह गया था, ठीक है, हाँ तो उन्नीसवें का हम सही आंसर, बिल्ली की आंखें रात में क्यों चमकती हैं, ये तो हो गया कि नहीं हुआ, चलो तितली का हुआ था, हाँ ठीक है। बिल्ली की आंखें रात में क्यों चमकती हैं आपको ये बताना, ठीक है। तो ये उन्नीसवा है, ठीक है। तो इसमें टैपीटम लूसीडम के कारण, ठीक है, और तितली का भी यही कारण निका, निकला, निकला था, है ना। तो टैपिटम लूसीडम के कारण बिल्ली और तितली की जो आंखें हैं वो रात में चमकती हैं, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन पे इक्कीस, पैचिस रोग के लिए उत्तरदायी प्रोटोजोआ है, पैचिस रोग किसके कारण होता है, ठीक है। कल भी ये क्वेश्चन कोई अलग तरीका से आया था, कल क्वेश्चन जो मैंने आपको करवाया था वो आया था एंट अमीबा के कारण कौन सा रोग होता है। अब ये देखो पैचिस रोग किसके कारण होता है, ठीक है, कौन से प्रोटोजोआ कारण, ठीक है, तो वो एंट अमीबा होता है, ठीक है, एंट अमीबा करेक्ट आंसर है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे पहुंच जाओ। परिस्थितिकी शब्द को सर्वप्रथम प्रतिपादित करने वाले परि, करने का श्रेय किसको है, ठीक है। अब ये थोड़ा सा क्वेश्चन अलग है मेरे भाई, आप अरस्तु ना लगा दीजिएगा, ठीक है। ये क्या पूछ रहे हैं, परिस्थितिकी शब्द को सर्वप्रथम प्रतिपादित करने का श्रेय किसको जाता है, ठीक है, तो ये जाता है रिटर को, किसको जाता है, रिटर को, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे पहुंच जाते हैं। डॉल्फिन वर्गीकृत किए जाते हैं, जो डॉल्फिन होते हैं वो किससे वर्गीकृत किए जाते हैं, ठीक है। डॉल्फिन किसमें वर्गीकृत, डॉल्फिन मत्स्य में, स्तनी में, सरीसृप में या उभयचर में, ठीक है। तो अभी मत्स्य क्या होता है, स्तनी क्या होते हैं, स्तनी आप जानते हो स्तन वाले, ठीक है। सरीसृप क्या होते हैं, उभयचर क्या होते हैं, ठीक है। तो ये मैं तो बताऊंगा ही, ठीक है, लेकिन आपको इनको कंप्लीट कर लेना है, ठीक है, है ना। तो मैं तो आपको बताऊंगा ही कि ये सब क्या होते हैं, ठीक है। तो हमारा ये तेईसवा है, तेईस का होता है डॉल्फिन होता है स्थानीय में, ठीक है, स्थानीय, ठीक है। चलो नेक्स्ट है, वह ऊतक जो द्वितीय द्वितीयक वृद्धि के लिए उत्तरदायी है, ठीक है, द्वितीयक वृद्धि के लिए उत्तरदायी है, ठीक है, वो कौन से ऊतक कहलाते हैं आपको ये बताना चौबीस का, ठीक है, तो ये कैम्बियम कहलाते हैं, क्या कहलाते हैं, कैम्बियम, ठीक है। चलो आगे पहुंच जाओ अगले क्वेश्चन पे। एंटीबॉडी का मुख्य कार्य किसके विरुद्ध होता है? एंटीबॉडी संक्रमण, ठीक है, संक्रमण को रोकने के लिए, तो एंटीबॉडी संक्रमण को रोकने के लिए, ठीक है। तो ये हमारे तो मेरे भाई ये जो आपका जो पच्चीसवां क्वेश्चन है ये डबल हो गया, ठीक है, फिर से आ गया, लेकिन ये क्वेश्चन जो है ना अलग टाइप का है, ठीक है, तो आप बिल्कुल इसको कंप्लीट कीजिए। लैंगरहैंस की द्वीपिकाएं किस में पाई जाती हैं, ठीक है, तो लैंगरहैंस की जो द्वीपिकाएं होती हैं वो पाई जाती हैं अग्नाशय में, ठीक है, किसमें, अग्नाशय में, ठीक है। चलो हो गया मेरे भाई, ठीक है। छब्बीसवां क्वेश्चन, एच I we मुख्यतः संक्रमित करता है, ठीक है। अब जो एच I we रोग होता है, अब देखो ये हमने देख लिया कि ये किसके कारण होता है, अब ये किसको संक्रमित करता है ये भी तो देखना होगा, ठीक है। तो वो सहायक लिम्फोसाइट होती हैं, इनको संक्रमित करता है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे पहुंच जाओ, सत्ताईस, चेचक के टीके का आविष्कार किसने किया था, ठीक है। अब ये चेचक के टीके का आविष्कार किसने किया था, एडवर्ड जेनर ने, ठीक है, एडवर्ड जेनर ने, ठीक है। तो बिल्कुल ये खोज बिल्कुल कंप्लीट करके रखिएगा, ठीक है। कोडिंग, डीएनए के कोडिंग सेगमेंट को कहा जाता है, जो डीएनए का जो कोडिंग सेगमेंट होता है, आपने देखा होगा, ये <coughs> बायो में पढ़ा होगा, तो आपने ये डीएनए कोडिंग सेगमेंट होता है, इसे क्या कहा जाता है, ठीक है। तो अट्ठाईस का है जो हमारा एक्सोन कहा जाता है, इसको क्या कहा जाता है, एक्सोन, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे पहुंच जाओ, एक्सोन हो गया। निम्नलिखित में से कौन सा ऊर्जा का स्रोत नहीं है, ठीक है। तो प्रोटीन ऊर्जा हमें देता है, वसा भी देता है, कार्बोहाइड्रेट भी देता है, लेकिन जो विटामिन होता है वो ऊर्जा का स्रोत नहीं है, ठीक है। तो हमारा जो vitamin is the correct answer, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे पहुंच जाते हैं मेरे भाई, हमारा तीसवा क्वेश्चन है, ठीक है। तीसवा, किस कारण स्टोन कैंसर होता है, ठीक है। देखा है हमने ताजमहल वाला कि ताजमहल अम्ल वर्षा के कारण है ना रिस रहा है, उसमें प्रॉब्लम होती है, ठीक है। तो स्टोन कैंसर जो होता है ना मेरे भाई, वो अम्ल वर्षा के कारण होता है, ठीक है। स्टोन कैंसर अक्सर होता है, ठीक है, कोई कुछ लोगों को, तो वो अम्ल वर्षा के कारण, रेन, एसिड रेन के कारण होता है, ठीक है। तो ये हमारे तीस क्वेश्चन आज के कंप्लीट हुए दोस्तों। बिल्कुल दोस्तों मस्त तरीके से। अगर वीडियो अच्छा लगा है आपको तो वीडियो को दोस्तों आपको लाइक करना ही पड़ेगा, और लाइक कीजिए प्लीज़, हमारी रिक्वेस्ट है आप लोग से, ठीक है। और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि सभी लोग के पास पहुँचे, ठीक है। तो हमारा भी फ़ायदा हो और आप लोग का भी फ़ायदा हो। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you very much.